हमारी संवेदनाओं का भी भोजन पर प्रभाव पड़ता है। ठीक है, पदार्थ का अपना गुण होता है, उस पदार्थ के गुण के साथ में जिस भावना से जिस पदार्थ का हम निर्माण करते हैं उसका भी बहुत बड़ा प्रभाव होता है। ये आजकल अनुसंधान से भी यह सिद्ध हो चुका है। तो आप सबसे मेरा जो निवेदन है, विशेष कर करके जो मेरी माताएं और बहनें, कि भोजन बनाते समय शांत मन से भोजन बनाइए। जितना शांत मन से आप भोजन बनाएंगे, जो खाएगा उसके मन में शांति आएगी। अशांत मन से भोजन बनाएंगे तो अशांति कारक होगा। आप बेचैनी के साथ भोजन बनाएंगे, वो बेचैनी को देने वाला होगा। तो आप सिर्फ अन्न नहीं परोस रहे हैं, अन्न के साथ में हम भावनाएं भी परोसते हैं। ये हमारे देश की विशेषता रही। इसीलिए भोजन पकाते समय, भोजन खाते समय ये बहुत मायने रखते हैं। क्या खा रहे हैं, क्या पका रहे हैं, ये तो महत्वपूर्ण है। हम इसकी बात करेंगे क्योंकि अभी हम लीवर के रोग के विषय में बात कर रहे हैं। लीवर के रोग का कारण भी ठीक है, मैं कह दूं कि लीवर की बीमारी है, दो दवाई खा लो, वो दो मिनट में हो सकता है, पर उसको थोड़ी और गहराई में जाइए। हम आपको बीमार होकर के औषधि देना हमारा प्रयोजन नहीं है। हम हमेशा ये कहते हैं कि Ayurveda का लक्ष्य भी तो यही है ना कि स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम, आतुरस्य रोग प्रशमनम, यानी कि जो स्वस्थ नहीं है उसको ठीक करना, पर जो ठीक है उसके लिए क्या, उसके लिए वो बीमार ना पड़े, उसके लिए यह यही Ayurveda है, यही Ayurveda की खासियत है।